Please subscribe our channel and.
नमस्कार, विमला की रसोई में आप सभी का स्वागत है। आज हम palak paneer बना रहे हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बनाएँगे हम इसको। नए तरीके से बना रहे हैं हम palak paneer. चलिए बताते हैं इसमें क्या क्या पड़ता है। palak paneer बनाने के लिए हमने ले लिया है ये 500 ग्राम पालक। हमने इसका डंठल निकाल के अच्छे से साफ़ कर लिया धो के और बारीक बारीक काट लिया है। ये तेल और ये 250 ग्राम पनीर, इसको हमने पीसेस में काट लिया है। ये 50 ग्राम पनीर है, इसको हमने मैश कर लिया अच्छे से। नमक, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, साबुत लाल मिर्च, दो बड़े टमाटर हमने बारीक बारीक काट लिया है। दो बड़ी प्याज भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। ये मेथी दाना, अदरक लहसुन का पेस्ट आठ दस हमने ले लिया था लहसुन की कलियाँ, उसको हमने बारीक बारीक काट लिया है। जीरा, सबसे पहले हम गैस में रखते हैं पैन और पैन में हमने तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालते हैं कटे हुए पनीर के पीसेस और इनको फ्राई कर लेते हैं हल्का हल्का। चलाते हैं इसको हम धीरे धीरे। पनीर फ्राई हो चुका है, इनको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। गैस में हमने कढ़ाई रख दिया है और कढ़ाई में डालते हैं दो चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा जीरा, कटी हुई बारीक प्याज। प्याज को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं ब्राउन होने तक। अब इसमें हम डालते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट, चला लेते हैं, इसको भी पका लेते हैं। इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा नमक, चला लेते हैं इसको भी। प्याज सुनहरी हो चुकी है। अब इसमें हम डालते हैं बारीक कटे हुए टमाटर, चला लेते हैं, अच्छे से इसको हम पका लेते हैं। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं। ढक्कन हम निकालते हैं। टमाटर हमारे गल चुके हैं, चला लेते हैं। अब इसमें हम डालते हैं धनिया पाउडर एक चम्मच, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, चला लेते हैं फिर से, थोड़ा सा और पका लेते हैं इसको हम। अब हम इसमें डालते हैं बारीक कटी हुई पालक।
अब ढक देते हैं इसको हम दो मिनट के लिए और गैस को मीडियम हाई रखेंगे। ढक्कन निकालते हैं, चलाते हैं पालक को हम, अच्छे से चलाएंगे। पालक को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा नमक। नमक हमने पहले भी डाला था, इससे कम ही डालेंगे। नमक को अच्छे से हम मिला लेते हैं। दो मिनट के लिए इसे हम ढक देते हैं फिर से। ढक्कन को हम निकालते हैं, चला लेते हैं इसको। अब हम इसे मैसर से अच्छे से मैश करेंगे। सब्जी को बहुत ही अच्छी बनती है इस तरह से करने से, एकदम मिल जाती है पूरी तरह से। हमने इसे अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें डालते हैं मैश किया हुआ पनीर, चला लेते हैं। पालक हमारी पक चुकी है। अब हम इसमें डालते हैं पनीर के पीसेस। आप वीडियो पूरा देखिएगा। अब इसमें हम तड़का भी मारेंगे। बहुत ही अच्छी बनती palak paneer इस तरह से। गैस में रखते हैं हम तड़का पैन। इसमें डालते हैं थोड़ा सा तेल। अब डालते हैं मेथी दाना, कटी हुई बारीक लहसुन चला लेते हैं। डालते हैं साबुत लाल मिर्च, इसको भी चला लेते हैं। अब तड़के को हम डालते हैं palak paneer के ऊपर, मिला लेते हैं। palak paneer हमारी बहुत ही अच्छी बनी हुई है। आप भी बनाइएगा और सबको खिलाइएगा। बहुत ही अच्छी बनी है, बहुत ही लाजवाब बनी है।